नमस्कार, आप देख रहे हैं दिल्ली तक, मैं हूं आपके साथ अनुराधा तंवर। दिल्ली में कोरोना वायरस का खतरा अब काफी हद तक कम होता हुआ नजर आ रहा है। कोरोना वायरस के जो नए मामले हैं अब वो संख्या में काफ़ी कम हो गए हैं। 28 मई की बात करें तो 28 मई को दिल्ली में 1141 मामले रिकॉर्ड हुए, वहीं मरने वालों का आंकड़ा एक पर गया। पॉजिटिविटी दर भी करीब डेढ़ की रही। लेकिन आपको ये बता दें कि दिल्ली में अब हालात पहले के मुकाबले संभल रहे हैं और इसी कड़ी में दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने 31 मई सुबह 5 बजे के बाद से दिल्ली में अनलॉकिंग प्रक्रिया की शुरुआत का ऐलान कर दिया है। लेकिन अब हम आपको ये बताएंगे कि किस तरह से दिल्ली में कोरोना वायरस ने कहर बरपाया। दूसरी लहर में खासकर जिस तरह से दिल्ली वालों ने देखा कि दिल्ली में कोरोना का आतंक चरम पर था और एक वक्त ऐसा आ गया था दिल्ली में कि एक दिन अट्ठाईस हजार से ज़्यादा मामले भी रिकॉर्ड किए गए। आपको आंकड़ों के जरिए बताते हैं कि दिल्ली में अब तक कोरोना ने कितनी तबाही मचाई है। दिल्ली में अब तक कोरोना के कुल मामले चौदह लाख तेईस हजार छह सौ नब्बे रिकॉर्ड किए गए, जिनमें से तेईस हजार नौ सौ इक्यानवे लोगों की मौत हो गई, यानी करीब चौबीस हजार लोगों की जान दिल्ली में कोरोना की वजह से गई। वहीं दिल्ली में तेरह लाख पिचासी हजार एक सौ अट्ठावन लोग ठीक भी हुए। मृत्यु दर की बात करें तो दिल्ली में एक दशमलव छह आठ मृत्यु दर है। वहीं एक्टिव केस अभी भी दिल्ली में चौदह हजार पाँच सौ इक्यासी हैं, जिनमें से सात हजार एक सौ ग्यारह केस ऐसे हैं जो अभी होम आइसोलेशन में हैं। दिल्ली में करीब चौबीस हजार लोगों की जान कोरोना वायरस से जा चुकी है। ज्यादातर मामले ऐसे हैं दिल्ली में जो दूसरी लहर में सबसे ज्यादा मौत हुई है। और आपको ये भी बता दें कि अभी भी खतरा पूरी तरीके से टला नहीं है। कई बार दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal इस बात का जिक्र कर चुके हैं कि अभी भी खतरा पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ है। अनलॉकिंग प्रक्रिया शुरू जरूर हो रही है, लेकिन अगर हालात बिगड़े और या हालात पहले के मुकाबले, अ, खराब हुए तो फिर से lockdown लगाया जा सकता है। इसके साथ ही तीसरी लहर को लेकर लगातार अलर्ट जारी किया गया है और बार-बार ये मुद्दा उठाई, उठाया जाता है सरकार की ओर से कि वैक्सीन जल्द से जल्द राज्यों को मिले ताकि वो अपने लोगों को जल्दी से जल्दी वैक्सीनेट कर सकें, ताकि अगर तीसरी लहर आती है तो उसके लिए लोग तैयार रहें। लेकिन अभी भी वैक्सीन को लेकर दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार के बीच में सियासत हो रही है। दूसरी तरफ अगर बात करें मौजूदा हालात की तो अभी दिल्ली के हालात काफ़ी बेहतर नज़र आ रहे हैं और इसी वजह से अब दिल्ली में अनलॉकिंग प्रक्रिया भी शुरू हो रही है। लेकिन फिर भी ये बात हम आपसे भी कहना चाहते हैं कि अभी आप ये मत समझिए कि दिल्ली में अगर अनलॉकिंग शुरू हो रही है तो आप ये समझें कि खतरा टल गया है। आपको अभी भी मास्क लगाना है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है, हाथों को सैनिटाइजर से धोना है और अपना पूरा ख्याल रखना है। जो भी कोरोना वायरस के प्रोटोकॉल हैं उनको फॉलो करना है।
और बहुत ज़रूरी हो तभी घर से बाहर निकलना है, क्योंकि हमारी अपनी सुरक्षा हमारे अपने हाथों में है।